गुरु की साजिन वाजी प्यारे साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज की अपार कृपा से अब हम सभी ने चौहत्तरवें वार्षिक निरंकारी संत समागम का, वर्चुअल समागम का आनंद भी लेना है। और कहते हैं, मेरा मालिक मुर्शद देखो कैसे वचन उचारे हैं, लाखों दीन दुखी दलितों के हो गए वारे न्यारे हैं। ऐसा हमें प्यारा सतगुरु मिला है जो सभी को अपने गले से लगा रहा है, सभी को एक जगह बिठाकर इस ब्रह्म ज्ञान के साथ जोड़ रहा है और यही समझा रहा है, हर भाषा हर देश के मानव अपने ही तो सारे हैं। सारे मानव जो हैं ये अपना ही एक परिवार है। वन वर्ल्ड वन फैमिली। ये दया का सागर सतगुरु अंतर्यामी घट घट वासी होता है, ये सबके दिलों की जानने वाला होता है। ऐसे ही दासी आप जी के चरणों में एक इकसठवें निरंकारी संत समागम की सच्ची घटना आप जी के चरणों में रखेगी। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज के युग की बात है। कहते हैं इकसठवें निरंकारी संत समागम की तैयारियां बड़ी जोरों पर चल रही थी। सतगुरु बाबा जी स्वयं प्रतिदिन सुबह शाम व रात को हर एक ग्राउंड में जाकर अरेंजमेंट को देखते थे। बात उस दिन की है जब समागम शुरू होने में सिर्फ दो दिन शेष थे। महात्मा कमल जी के मन में बहुत दिनों से एक बहन के लिए अरदास करने का विचार आ रहा था, ध्यान बना हुआ था, परंतु सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज के अनमोल समय में बाधा ना पड़े इसका ख्याल आते ही वह अरदास मन में ही रह जाती। परंतु कहते हैं कि उस दिन भाव का वेग तीव्र होने के कारण इस महात्मा ने वह अरदास एक महात्मा जो कि बाबा जी की सेवा में रहते थे उनके द्वारा हजूर के चरणों में रखने की प्रार्थना कर दी कि एक बहन जो उत्तरांचल की है, बचपन से ही वह सेवा सिमरन सत्संग करते हुए हर समागम में उपस्थित रहती है, परंतु अब की बार वह नहीं आ पा रही है क्योंकि उसका ऑपरेशन हुआ था रसोली का और डॉक्टर ने तीन महीने के लिए बेड रेस्ट बताया था। इसके बावजूद उस बहन का पूरा ध्यान संत समागम की ओर लगा हुआ था।
महात्मा कमल जी ने मन को बहुत काबू करने के बाद प्रार्थना करते हुए यह कह दिया कि यदि कृपा हो जाए सतगुरु बाबा जी, यदि उस बहन को फ़ोन के द्वारा आशीर्वाद प्रदान कर देते तो बहुत अच्छा होता। यह कहकर उस बहन का फ़ोन नंबर भी उस महात्मा को दे दिया जो हजूर बाबा जी के साथ उनकी सेवा में रहते थे। कहते हैं कि फिर भी उस महात्मा ने कहा, कोई बात नहीं। महात्मा कमल जी से कहा, कोई बात नहीं, आप जी की यह प्रार्थना सतगुरु बाबा जी के सामने दास रख देगा। उस दिन भी बाबा जी समागम ग्राउंड नंबर चार में थे और लंगर ग्रहण कर रहे थे। उस महात्मा ने कहा, लंगर ग्रहण करने के बाद मैं आपकी अरदास सतगुरु के आगे रख दूंगा। यह कहकर वे अंदर चले गए। थोड़ी देर बाद वह महात्मा बाहर आए और कहने लगे, कमल जी अभी तो मौका लगा नहीं, शाम को जब बाबा जी अपने ऑफिस में बैठेंगे तब मैं यह प्रार्थना कर दूंगा। जब उन्होंने ऐसा कहा तो महात्मा कमल जी कहते हैं, मेरे मन की अवस्था कुछ निराशा वाली हो गई, क्योंकि समागम शुरू होने में सिर्फ दो दिन बाकी थे और ऑफिस में सदा बहुत सारे काम रहते हैं, तो मुझे लगा कि यह संभव नहीं होगा, इसलिए चुपचाप हम सभी निरंकारी कॉलोनी कोठी में आ गए। शाम को जब महात्मा कमल जी अपने ऑफिस में थे तो शाम को जब वह शाम को जब महात्मा कमल जी अपने ऑफिस में थे तो महात्मा कमल जी ने सिर्फ फॉर्मेलिटी पर फॉर्मेलिटी के तौर पर उस महात्मा को फ़ोन किया कि क्या हुआ, प्रार्थना स्वीकार हुई या नहीं। इस पर उस महात्मा ने कहा कि कमल जी, पहले आप उस परिवार से फ़ोन पर बात करो, फिर मुझसे बात करो। महात्मा कमल जी ने उस परिवार को फ़ोन लगाया। उधर से उत्तर सुनकर महात्मा कमल जी हैरान रह गए, आंखों से आंसू निकल आए। वह बहन रो रो कर कह रही थी, भैया आपने तो हमें घर बैठे ही निहाल कर दिया, पूरे परिवार का महासमागम करवा दिया। सतगुरु बाबा जी ने फ़ोन पर पूरा हालचाल पूछा, काफ़ी देर तक बातें करते रहे। मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा था। मुझसे तो बात की ही, बाकी फैमिली मेंबर्स जो घर में थे सभी से बात की और मेरी बुजुर्ग सास और ससुर से भी बात की। बाबा जी की आवाज़ सुनकर वे भी गदगद हो गए। हमारा पूरा परिवार खुशी से खुशी से निहाल हो गया। महात्मा कमल जी को यह सुनकर बहुत विचित्र लग रहा था कि इतनी जल्दी सतगुरु बाबा जी विनती स्वीकार कर लेंगे, ऐसा अनुमान मुझे कभी नहीं था। शायद इसीलिए ग्रंथों में सतगुरु को शीघ्र प्रसन्न होने वाला आशुतोष कहा गया है। यह तब है जबकि उस बहन ने ऐसी प्रार्थना करने के लिए महात्मा कमल जी से कभी नहीं कहा था। वह तो उस महात्मा के मन के भाव थे जिसे सतगुरु बाबा जी ने पूर्ण किया। यह एक उल्लेखनीय बात है कि साकार सतगुरु की अपनी सीमाएं व मर्यादाएं होती हैं। शरीर में होने के कारण शारीरिक सीमाओं को तो मानना ही पड़ता है। कोई भी शरीर इतना सक्षम नहीं हो सकता कि लाखों श्रद्धालुओं से इस प्रकार कांटेक्ट कर सके। इसलिए गुरसिख इस निरंकार प्रभु में सतगुरु के चरणों का ध्यान करते हैं और इस प्रकार अपनी भक्ति को संपूर्ण करते हैं। इसी भाव को दृष्टिगत रखकर उस बहन ने फोन पर बात करके आशीर्वाद लेने की कोई मांग नहीं की थी। कहते हैं कि बिन मांगे मोती मिले। जब भाव सच्चा होता है, लगन होती है, तो सतगुरु बिना कहे ही उस बात को स्वीकार भी कर लेता है और उस बात में इतना बड़ा राज छुपा होता है कि उसमें बहुत ही आशीर्वाद छुपा होता है, रहमतों का खजाना भी मिल जाता है। इसलिए हम तो यही कहेंगे कि हम सब बहुत ही सौभाग्यशाली शाली हैं, बहुत ही लकी हैं कि सतगुरु साकार रूप में जहां हम सबको मार्गदर्शन प्रदान कर रहे हैं, वही निराकार रूप में सतगुरु हमेशा सबको देख रहा होता है, सबकी भावनाएं सुन व समझ रहा होता है। जिनका हृदय से ऐसा विश्वास होता है वे धन्यता के पात्र होते हैं। सतगुरु सच्चे पातशाह के चरणों में यही अरदास करते हैं कि सच्चे पातशाह, जिस तरह आप जी हर एक मन के अंदर ये भाव देखकर उन्हें आशीर्वाद देते हो, इसी तरह सच्चे पातशाह आप अपनी ये मेहर भरी नज़र, ये स्वली नज़र हर एक के ऊपर रखना। अंदरों होर ना हुआ ते बाहरों होर ना हुआ, हम अंदर बाहर से पाक साफ दिल के होंगे तो ये सतगुरु हमेशा हमारी झोली रहमतों से भरता चला जाएगा। क्योंकि ये सतगुरु तो भाव देखता है, श्रद्धा देखता है, समर्पण देखता है। जितना जितना हमारा श्रद्धा वाला, प्यार वाला भाव होगा, उतने उतने ही हमें सुख मिलते चले जाएंगे। कहते हैं जब हम एको एक कर जानिया तब लोग है काहे दुख मानिया। कहते हैं कि जब एक को एक करके मान लिया, जान लिया, फिर कोई दुख रह ही नहीं जाता, फिर सारे दुख खत्म हो जाते हैं। शाह बुल्ले शाह जी ने भी कहा है, रामदास कि किते फतेह मोहम्मद एहो कदीमी शोर, मिट गया दोहां दा झगड़ा निकल पिया कोई होर। शाह इनायत मुर्शद मेरा जिसने कीता मैं वल फेरा, मुक गया सब झगड़ा झेड़ा हुण मैनू भरमावे कौन। जब हकीकत सामने आ गई तो अब मैं कैसे द्वैत की भावना रख सकता हूँ। इस प्रकार से वे भी कह रहे हैं कि जब हम एक को एक कर जानिया फिर लोगन काहे दुख मानिया। वो दुख मानते हैं जो शरह में बंधे हुए हैं, जो हकीकत से अनजान हैं, उनके लिए दीवारें हैं। वे खुद भी बंट कर रहते हैं, दूसरों को भी बांटते हैं। कहने का भाव यही है कि इस मंजिल तक पहुंचने के लिए युगों युगों से संत महात्मा रास्ता बताते आए हैं कि ब्रह्मज्ञानी का संग हो जाए तो हमारा काम आसान हो जाता है, आत्मा को भी मंजिल मिल जाती है। जितना करीब खुदा है इतना करीब ना कोई, समझ उन्हीं को आई जिन पर रहमत होई। जब यह समझ में यह बात आ जाती है तो काम आसान हो जाता है। कहते हैं घर में ही मैंने घर घर पाया है। एक बार एक अरबी मुल्क में रहने वाला इंसान अरब में ही किसी दूसरी जगह गया। वहाँ गया तो सिपाहियों ने उसे शक की निगाह से देखा, उसे अजनबी समझकर पकड़ लिया और बड़े ऑफिसरों के सामने पेश कर दिया गया। उससे पूछा गया कि तुम यहाँ कहाँ से आए हो? उसने बताया कि मैं फलां जगह से आया हूँ, मुझे ख्वाब आया था कि मैं यहाँ कुछ तरक्की कर सकता हूँ। आगे से अधिकारी हंसते, ऑफिसर हंसते हुए उसका मजाक उड़ाते हुए कहने लगे, क्या सपनों की बातें करते हो, क्या सपनों की दुनिया में जीते हो, क्या कभी सपने भी पूरे होते हैं? उस ऑफिसर ने कहा, क्या मैं भी सपने को सच मान लूं? मुझे भी सपना आया कि एक मकान है, उसके सामने कुआं है, उसके साथ एक टेढ़ा मेढ़ा वृक्ष है, उस वृक्ष के नीचे खजाना दबा हुआ है, क्या मैं उसे सच मान लूं? इतनी बात सुनते ही वह इंसान एकदम अपना सामान उठाकर चलने लगा।
उसने कहा कि ठीक है, आप मुझे जाने को कहते हो तो मैं जा रहा हूँ। वास्तव में जब वहाँ का एक ऑफिसर सपने का बयां कर रहा था कि कुएं के सामने मकान है, उसके सामने एक टेढ़ा मेढ़ा वृक्ष है और उसके नीचे खजाना दबा हुआ है, तो यह सुनकर एकदम से ख्याल आ गया कि यह नक्शा तो मेरे घर का ही है, कहीं मेरे घर में ही तो खजाना नहीं दबा हुआ। घर आते ही उसने वृक्ष के नीचे खोदना शुरू किया और खजाना निकल आया। कहने का भाव कि खजाना तो उसके घर में ही था, लेकिन खुशहाल होने कहीं और जा रहा था। जरा सी बात सुनी तो दिमाग के दरवाजे खुल गए। महापुरुष यही कहते हैं, जितना करीब खुदा है उतना करीब ना कोई, समझ उन्हीं को आई जिन पर रहमत हुई। जहाँ कहते हैं कि जब यह मंजिले मकसूद का पाना सफल हो जाता है, जब इस ब्रह्म ज्ञान की समझ आ जाती है, तो फिर ये परमात्मा हर जगह नजर आता है। फिर इस परमात्मा के बनाए हुए बंदों से भी प्यार हो जाता है। फिर किसी से नफरत करने की तो कोई गुंजाइश ही नहीं रहती, क्योंकि ब्रह्म ज्ञान समझ में आ गया। प्रभु के बंदों से मानवता से प्यार करके ही हम सब कुछ प्राप्त कह कर सकते हैं, प्रभु प्रेमी कहलाने के हकदार बन सकते हैं। दातार के चरणों में यही अरदास है कि निरंकार सच्चे पातशाह हर किसी को यह विवेक जागृति व ब्रह्म अनुभूति प्रदान करे, ताकि सभी सत्य से एकाकार हों जो कि परमात्मा है। सभी सत्य को महसूस करें और जाने कि हम सब एक ही परिवार के अंग हैं, हम सब का पिता एक ही है जो कि परम पिता परमात्मा है। इस तरह जब ये ब्रह्म ज्ञान हमारे अंदर रोम रोम में बस जाता है तो फिर हमारे जो मन के भाव होते हैं वो शुद्ध हो जाते हैं। फिर कहते हैं कि गुरसिख और इस सतगुरु निरंकार में कोई फ़र्क नहीं रह जाता। जब सतगुरु के दिल में ये गुरसिख अपना प्यार बना लेता है, सतगुरु उसे अपने दिल में बसा लेता है, तो फिर वह इस निरंकार का ही रूप हो जाता है। और इस तरह जो भी वो संत महात्मा आशीर्वाद दे देते हैं वो पूर्ण हो जाता है। जिस तरह सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज ने भी हमें कहा है कि अगर हम आशीर्वाद यहाँ से लेना चाहते हैं तो हमने हम अपने पास बैठे किसी भी संत महात्मा से आशीर्वाद ले लें, वो आशीर्वाद पूर्ण हो जाएगा। लेकिन अंदर बाहर से हम पाक साफ दिल के हों, हम सभी के साथ प्यार करने वाले हों, सतगुरु की नज़र से हम देखें तभी वो तभी हम पाक साफ ब्रह्म ज्ञानी कहला सकते हैं। इसलिए हम सतगुरु की बात को मानते चले जाएं। जिस तरह हमें सतगुरु समझा रहे हैं हम उसी तरह आशीर्वाद लेते चले जाएं और सतगुरु की रहमतों के पात्र बनते चले जाएं। ऐसे हमें सतगुरु ने समझाया है कि हम अपने पास बैठे ब्रह्म ज्ञानी महात्मा से आशीर्वाद ले, वो पूर्ण हो जाएगा। तो इस बात पर भी हम विश्वास रखें। कहते हैं साधु बोले सह सुभाए, साध का बोला व्यर्था न जाए। जो ऐसे संत महात्मा होते हैं, जो सतगुरु की एक एक बात को मानने वाले होते हैं, उनकी वो जो भी सतगुरु निरंकार के आगे किसी के लिए भी अरदास करते हैं वो इसको पूर्ण करनी होती है। चाहे उस महात्मा की लिखी भी ना हो उसकी तकदीर में, लेकिन ये फिर लिख देता है, ये उसकी तकदीरें बदल देता है। इस तरह हम सतगुरु के बनाए हुए हर एक इंसान से प्यार करते चले जाएं और कभी भी किसी भी गुरसिख का निरादर ना करें। कहते हैं सतगुरु का सम्मान जैसे गुरु गुरसिख का सम्मान जैसे गुरु का ही सम्मान है, गुरसिख का अपमान जैसे गुरु का ही अपमान है। इसलिए हम कभी भी भूल कर भी किसी का दिल ना दुखाएं, भूल से भी दिल किसी का ना दुखाया कीजिए, हो सके तो दूसरों के काम आया कीजिए। ये गीत नहीं है, ये ब्रह्म विचार है। अगर हम एक एक लाइन को हम ध्यान से, गहराई से हम सोचें, कर्म रूप में डालें तो हमारा जीवन जो है वो सुख में बन सकता है। इसलिए सतगुरु के चरणों में यही अरदास है, सच्चे पातशाह ये जो ब्रह्म की जानकारी है ये सभी के घटों में बैठ जाए और सभी ये चलते फिरते मंदिर बन जाएं। जिस तरह आप जी चाहते हो वैसा ही जीवन बन जाए। दासी सभी के लिए सतगुरु माता जी से यही आशीर्वाद मांगती है, सच्चे पातशाह सबको तन मन धन के सुख देते हुए सेवा सिमरन सत्संग के साथ जोड़ के रखना। किसी को भी कोई मुश्किल की घड़ी ना देखनी पड़े, सभी सुखों में वास करे, खुशियों में वास करे, आनंदित रहें। सच्चे पातशाह यही अरदास है। दासी सबके सुखों के लिए सिमरन करवाएगी, सभी मिलकर सिमरन में साथ देना जी। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। nirankari राज माता गुरुबचन अवतार की जय। साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.